कल भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार पवन सिंह की मुलाकात उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से होती है और योगी आदित्यनाथ से मुलाकात के बाद जब तस्वीर सामने आती है तब चर्चा इस बात की शुरू हो गई है कि क्या पवन सिंह अब राजनीति में जाने के लिए पूरा मन बना चुके हैं। और ऐसा इसलिए क्योंकि आज से सिर्फ कुछ दिन पहले उनकी मुलाकात भाजपा बिहार के एक और नेता या फिर आप कह सकते हैं कि भाजपा बिहार के बड़े नेताओं में से एक माने जाने वाले आर के सिन्हा से उनकी मुलाकात हुई थी। वैसे पवन सिंह भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से उनकी नजदीकियां भी हैं और समय समय पर जब भी मौका मिलता है तब तक वे भाजपा के नेताओं से मिलते रहे हैं। और इस बार जब पवन सिंह की मुलाकात उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से हुई है तब उनके साथ उत्तर प्रदेश के ही भारतीय जनता पार्टी के दो विधायक भी मौजूद थे। मुलाकात के बाद बाकायदा पवन सिंह की तरफ से उसकी तस्वीर को अपने Facebook तथा Instagram पर डाला गया और उसके बाद इस बात के कयास लगाए जाने लगे कि क्या पवन सिंह अब समय के साथ रवि किशन और मनोज तिवारी की तरह राजनीति में एंट्री लेने की सोच रहे हैं और इसीलिए वे अलग-अलग भाजपा नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। पवन सिंह की एक फिल्म की शूटिंग उत्तर प्रदेश के बनारस में चल रही है और इसी फिल्म की शूटिंग के लिए सिलसिले में पवन सिंह पिछले कुछ वक्त से बनारस में ही है और वहीं से पवन सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलने जाते हैं। पवन सिंह के साथ उत्तर प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के दो विधायक भी मौजूद होते हैं। पवन सिंह इस तस्वीर को अपने Facebook पर डालते हुए लिखते हैं कि आज उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी का आशीर्वाद मिला और हमारी बन रही फिल्म स्वच्छ गंगा अभियान पर आधारित हर हर गंगे पे विशेष चर्चा हुई और साथ में हमारे बड़े भैया सैयद राजा विधायक सुशील सिंह जी, पिंडरा विधायक अवधेश सिंह जी, बड़े भैया ब्रजेश सिंह गुड्डू और मेरा छोटा भाई अमित सिंह। इसके बाद सबसे नीचे लिखा है कि जय श्री राम। जब तस्वीर पवन सिंह ने अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट की उसके बाद से सोशल मीडिया पर हर जगह यह तस्वीर दिखने लगा और बिहार के इस क्षेत्र में लोग इस बात की कयास लगाए लगाने लगे कि क्या पवन सिंह अब भारतीय जनता पार्टी से सक्रिय राजनीति की शुरुआत करने वाले हैं। वैसे यह बात किसी से छिपी नहीं है कि पवन सिंह भारतीय जनता पार्टी से उनकी काफी ज्यादा नजदीकियां हैं और भाजपा नेताओं के लिए वे प्रचार भी करते रहे हैं और चाहे वो केंद्रीय नेता हो चाहे वो राज्य के नेता हो, जब भी पवन सिंह को मौका मिलता है तब वे बाकायदा उनसे मुलाकात करते हैं और अगर पवन सिंह बिहार में आते हैं तब पटना में आकर वे एक दो मंत्रियों से मुलाकात जरूर करते हैं।
हो सकता है कि वह पवन सिंह के व्यक्तिगत रिश्ते हो, लेकिन पवन सिंह के समय के साथ राजनीति में जाने के कयास अब तेज होते जा रहे हैं। इसके कुछ दिन पहले ही पवन सिंह की मुलाकात भारतीय जनता पार्टी के एक और नेता से हुई थी जो बिहार से ताल्लुक रखते हैं और जिनका नाम आर के सिन्हा है, तथा उनसे मुलाकात के बाद पवन सिंह ने अपने Facebook पर लिखा था कि आज अपने अभिभावक तुल्य भाजपा के संस्थापक सदस्य पूर्व राज्यसभा सांसद आदरणीय श्री आर के सिन्हा चाचा से आत्मीय मुलाकात कर उनका स्नेह एवं आशीर्वाद दिया। इसके आगे भी पवन सिंह की तरफ से लिखा गया था कि जय श्री राम। इसके पहले आपको याद होगा तो शाहनवाज हुसैन से पवन सिंह की कई बार मुलाकात हो चुकी है। अगर हम मुलाकात को छोड़ भी दें तो शाहनवाज हुसैन के लिए, मतलब कि उद्योग विभाग के लिए पवन सिंह एक वीडियो भी बनाया था उन्होंने, जिसको उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर जारी किया था। उसमें बताया था कि शाहनवाज हुसैन बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, वे बिहार के उद्योग को एक नए स्तर पर पहुंचा रहे हैं, एक नए ऊंचाई पर पहुंचा रहे हैं, और ऐसा करते हुए उन्होंने शाहनवाज हुसैन की जमकर तारीफ की थी। इसके अलावा पवन सिंह के आरा से जो सांसद हैं आर के सिंह, उनके साथ भी पवन सिंह की हमेशा मुलाकात होती रहती है और आर के सिंह अभी केंद्र सरकार में मंत्री हैं। अब पवन सिंह की मुलाकात जब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से हो रही है और खासकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात हुई है, तब कहा जा रहा है कि रवि किशन के बाद, मनोज तिवारी के बाद अब पवन सिंह राजनीति में एक बड़ा मुकाम हासिल करने के बारे में सोच रहे हैं और शायद इसी तैयारी के साथ अब पवन सिंह सोचते हैं कि उनको सक्रिय राजनीति में आना है और इसीलिए वे अलग-अलग भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं और जब भी मौका मिलता है तब उसे भुनाने की कोशिश भी करते हैं। बाकी इसके पहले खेसारी लाल यादव को लेकर भी चर्चा चल चुकी है कि खेसारी लाल यादव राजनीति में आएंगे, लेकिन खेसारी लाल यादव ने उस वक्त मना कर दिया था। लेकिन पवन सिंह की तरफ से राजनीति को लेकर कभी मना नहीं किया गया है और ना इस पर वो खुलकर कुछ बोलते हैं। किसी को पता भी नहीं था जब पवन सिंह अचानक से भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं, उसकी सदस्यता ग्रहण करते हैं और उसके बाद पवन सिंह सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रचार करते हैं। जबकि होता क्या है कि कोई भी सितारा भोजपुरी का हो तो जिसकी पार्टी से पैसा मिलता है वो उसके लिए प्रचार करता है, लेकिन पवन सिंह अब सिर्फ भाजपा के लिए प्रचार करते हैं। बाकी अब आगे देखना होगा कि राजनीति में पवन सिंह क्या कुछ करते हैं। आगे अगर इससे जुड़ी हुई कुछ नई जानकारी आएगी, कुछ नया अपडेट आएगा तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को मैं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े अंकित शर्मा और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।